नमस्कार, आप देख रहे हैं बिहार झारखंड का number one YouTube channel live cities और मैं हूं आपके साथ साहेब अली। Banka Lok Sabha seat पर आज वोटिंग हो रही है और इस बीच Putul Kumari जो वहां से निर्दलीय उम्मीदवार हैं वो Deoghar मंदिर पहुंची हैं, वहां पर उन्होंने आशीर्वाद लिया है। आपको बता दें कि Putul Kumari वहां से निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर चुनाव लड़ रही हैं।
की कामना है विजयी हो,
विजय श्री की महिलाएं की कामना करके जा रहे हैं ताकि लोगों का दुख दर्द लोगों के हित के लिए काम कर सकें।
Banka सीट, हाँ। हाँ।
उनका मुकाबला एनडीए के girdhari yadav और राजद के टिकट पर महागठबंधन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं जयप्रकाश नारायण यादव से है। इस बीच आज बिहार के पांच लोकसभा सीटों पर मतदान हो रहा है। भारी उत्साह के साथ वोटरों की भारी भीड़ पोलिंग बूथों पर इकट्ठा है। बूढ़े हो, जवान हो, आम हो या खास हो, या फिर वो लोग हो जो अपने पैरों पर चल भी नहीं सकते, वो मतदान करने के लिए पहुंच रहे हैं। इस जोश से लबरेज होकर के मतदाता पोलिंग बूथ पर पहुंच रहे हैं और वोट डाल रहे हैं। इस बीच Putul Kumari Deoghar मंदिर पहुंची हैं, उन्होंने भगवान के दर्शन किए हैं और वहां पर अपने लिए दुआएं मांगी हैं। आपको बता दें कि Putul Kumari को लेकर के त्रिकोणीय मुकाबला banka lok sabha seat पर हो गया है। Putul Kumari नाराज होकर के वो निर्दलीय चुनाव लड़ने का उन्होंने फैसला किया, एनडीए से रूठ गई थी और अब जो है कि त्रिकोणीय मुकाबला banka lok sabha seat पर देखने को मिल रहा है। जयप्रकाश नारायण यादव मैदान में है, girdhari yadav भी मैदान में है और इसके साथ ही साथ Putul Kumari निर्दलीय चुनाव लड़ रही हैं। देखने वाली बात होगी कि banka lok sabha seat की जनता किसको विजयी बनाती है। क्या जयप्रकाश नारायण यादव एक बार फिर से सांसद चुने जाते हैं और संसद में जाते हैं, या फिर girdhari yadav और Putul Kumari रेस में आगे निकल पाती हैं। आप Live Cities साथ बने रहिए, हम आपको देश दुनिया की तमाम खबरों से लगातार अपडेट रख रहे हैं। बिहार की सभी 40 लोकसभा सीटों पर महाकवरेज सिर्फ और सिर्फ Live Cities दे रहा है। आज 5 लोकसभा सीटों पर मतदान हो रहा है, जिसकी पल पल की अपडेट Live Cities के संवाददाता ग्राउंड रिपोर्ट आप तक पहुंचा रहे हैं। आप Live Cities की यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए, अगर अभी तक आपने नहीं किया तो Facebook पेज को लाइक करिए और विस्तार से खबरों को पढ़ने के लिए live cities dot in पर जाएं। धन्यवाद।